अमस्कार आजन बात करेंगे मॉन्सूल गुन के बारे में जो कि फूल गोवी का एक वेराइटि है यह बर्साथ के मौसम में मुख्यता लगा जाता है में रूप से बर्साथ के लिए हैं तो एक्चुली हमारे यहां सब्सक्राइब करें और अगर लोकल कोई प्रवाइट कर रहा कोई डिस्ट्रिब्यूटर तो आप वहां से ले ले या किसी सिंजल्टा की कोई ऑथराइस जीलर है तो उससे आप संपर करें और चलिए व्यापत हैं तो यह एक वर्सात के मौसम के लिए वेराइटी है यह जो बीच इसका जिम नरस्री ल लागता है तो लगभग 20 जूम से स्टार्ट हो जाता है नरसरी तो पहले गिरता है लेकिन त्यमपरीचर के अकौर्टि हम नर्सरी देते हैं तो जैसा टेमपरेचर रहे उस हिसाब से लिइस गिडराया जाता है और 10 अगस्त तक गिरा सकते हैं वह बस गिरा सकते हैं लेकिन में जो पीक पॉइंट है वह आप जुलाई में गिरा तो ज्यादा बैदर रहेगा अगस्त चला जाता है क्योंकि अगर हम बर्सात के मुझा में फूल को भी लगा रहे हैं तो इसको नवन अक्टूबर तक कर ज आना चाहिए लेकिन अगर लेट हो जाता हमें नर्सरी देने में तो फिर तो प्रॉब्लम आ जाएगी इसलिए कोशिश करें जोलाई में इसका नर्सरी देने का नर्सरी आपको 22-25 दिन के अंदर तयार हो जाएगा आप बस सही तरह से नर्सरी तयार करें कुछ लोगों को कshire करने का प्रोपर तरीका ही मालूम नहीं है जो है त्रूट्रै आप देख रहे हैं इसको सिंडलिक बोला जाता है इसमें हम नर्सरी तयार करें कोभी नारियल का बूरादाप भूला जका करता है इसको देके करना मिटी देखे नहीं मिटी सीधे रगल नहीं हुता है और यह राया देखने होता है और इसमें जरा आदर रहता है जिसके वज़े से जहर्वा जर्व तरह अब ज़र ग्रो करेगा तभी तो पौधा ठीक तरीके स्विकास करें और फंगस से ग्रसित नहीं होगा तो उसमें क्या करेंगे हम कुछ वर्मी मिक्स कर देंगे ऐसा नहीं कि प्रॉपर कोको पीठी देदें वैसे तो कुपोपीट में मिक्स आता है अगर आपके पास ट्राइकोटर्मा है तो आप उसको भी मिक्स कर दें यह एक जैनिक बैक्टिरिया है जो कि हमारे पौधा के लिए काफी अच्छा होता है और अब बर्मी कंपोस्ट का यूज़ करें अधिक से अधिक आप बर्मी का ह तो आप प्रोट्रे में लेयर करें और इसके बाद अगर आप जमीन पे भी ले रहे हैं तो वर्मी जरूर्व मिलाने से उसका फटिलिटी बढ़ जाता है और बीच अच्छा उता है बिच के अंदर मतलब बीज स्वस्थ रहता और अंदर से स्ट्रॉम होता है और अगर ट्राइकोडर्मा आपको वहां पर और अगर आसानी सब को मिल जाता है तो आप उसका में इस्तिमाल करें एक जिवानू बैक्टिरिया है जोगी काफी अच्छा होता है अगर कीट लग गया तो फिर प्रॉपर तरीके से विकास नहीं करेंगा हमारा पौदा वहीं गल जाएगा अब जर के पास देखेंगे कोडर के मतलब नीचे ब्लैक होके सूपके वहीं से पता मूर जाएगा ठीक इसी तरह मूर जाएगा तो यह सब नहीं होना और जब यह 22-25 दिने महारा पीज तयार हो जाएगा फिर आप इसे ट्रांस्प्लांट करेंगे तो जो ट्रांस्प्लांट करेंगे तो वह लगवाई देर फिट यह थाट जिसको बोलता है डेर फिट 18 इंच का पंक्ती बनेगा अब अब 18 इंच वह 20 इंच पर लगाए अब जैसे आपको लगाने का इक्षा 18 इंच अपन 20 या फिर अब 20 वह 20 की रिश्यों में दे सकते हैं यह आप पर डिपंड कर रहा है आप कोशिस करें वैसे खेट में लगाने का जो खेट उचा हो प्योंकि अगर बारिश पर पानी वहा यह बात हो गया और अब बात करें कि वाटो की बीच का उसतं साइस क्या है तो खिया में रियो C. पच्पन साथ दिन में पहला हर्वेस्टिं स्टार्ट हो जाएगा पच्पन साथ दिन में ये वह दा तयार हो जाता है 80 दिन में आपका खेत खाली हो इस बात का ध्यान रखने हैं और जो पैकट दो पैकेट में नेट 2000 काउंट बीद आता है स्क्वेर पीट में बता रहें तो 3200 स्क्वेर फिट अगर में दे रहें तो 4000 स्क्वेर फिट कभर होगा एक एप्रोक्स बता रहे हैं ऐसा नहीं किया होगा है कभी बीच गल जाता है जल जाता है इसी वज़े से एक एवरेज बता रहे हैं और यह पैकेट अप्डेक हरे हैं यह 500 के आसपास में जाएगा 500 से साथे 500 के बीच मौनसून क्विंग फिर से बात करें सिनेंटा का मौनसू चैसर मतलब बर्मी कंपोस्त और आर्गयनिक जादा ज्यादा इस्तेमाल करें और जब सुद रांस्ट कर रहे तो कोशीष सब्सक्राइब करें और प्लिसटार्ट करें में और प्रोपर मात्रा प्ली जानकारी लेना है तो हमारे खेति घर को सबस्क्राइब कर देंगे और इसमें हर एक वीडियो दिया गया है डीटेल किस चरह से फंगर से बचाना है कीट से बचाना है तो अगर आपको वीडियो पसंद आया जो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल खेतीगर को सब्सक्राइब जरू करें धन्यवाद